नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel score hundred the complete success में। आज की इस वीडियो में Computer Knowledge संगणक ज्ञान पर आधारित हम प्रश्नों को आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं, जो अक्सर विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में, कॉम्पिटिटिव परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। लेते हैं आज की वीडियो का पहला प्रश्न। प्रश्न नंबर एक, कम्प्यूटर संगठन कम्प्यूटर संगठन मूल्यांकन प्रश्न और उत्तर का वह सेट एक कम्प्यूटर की कार्य इकाई पर केंद्रित है। कौन सा प्रारूप आमतौर पर डेटा को स्टोर करने के लिए कम्प्यूटर में प्रयोग किया जाता है? सही उत्तर है option number B, A C D, यानी option number A C D प्रश्न के संदर्भ में सही है। डेसिमल, हेक्साडेसिमल और ऑक्टल प्रारूप का प्रयोग डेटा स्टोर करने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, अत्यंत तेज रैम को, अत्यंत छोटे अत्यंत तेज रैम को क्या कहा जाता है? छोटे अत्यंत तेज रैम को कंप्यूटरी भाषा में कैश कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, अगला प्रश्न, किस बस या बंच ऑफ वायर्स संरचना का उपयोग आमतौर पर इंस्ट्रूमेंट ऑफ उपकरणों को जोड़ने के लिए किया जाता है? सही उत्तर है सिंगल बस का। नेक्स्ट प्रश्न है, कम्प्यूटर में डेटा स्टोर करने के लिए उपयोग किए जाने वाले 8 बिट एनकोडिंग का प्रारूप कौन सा है? सही उत्तर है option number B, E B C D I C, 8 bit encoding वाला प्रारूप है। नेक्स्ट प्रश्न, A L U, A L U मध्यवर्ती परिणामों को संग्रहित करने के लिए किसका उपयोग करता है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, संचयकर्ता या एक्यूमुलेटर का। अगला प्रश्न, मेमोरी एक्सेस, मेमोरी एक्सेस समय को कम करने के लिए हम आमतौर पर किसका उपयोग करते हैं? मेमोरी एक्सेस समय को कम करने के लिए हम आमतौर पर कैच का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, एक स्रोत कार्यक्रम आमतौर पर किस भाषा में होता है? एक स्रोत कार्यक्रम आमतौर पर किस भाषा में होता है? तो सही उत्तर है, सही उत्तर है उच्च स्तरीय भाषा में होता है, हाई लेवल लैंग्वेज में। अगला प्रश्न, एमएफसी का पूरा नाम क्या है? एमएफसी का पूरा नाम क्या है? सही उत्तर है memory function memory function command. इसका पूरा नाम है मेमोरी फंक्शन कमांड। नेक्स्ट प्रश्न है, नियंत्रण इकाई क्या उत्पन्न करके अन्य इकाइयों को नियंत्रित करती है? नियंत्रण इकाई क्या उत्पन्न करके अन्य इकाइयों को नियंत्रित करती है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, समय संकेत यानी टाइमिंग सिग्नल्स। कोई भी नियंत्रण इकाई कंट्रोलिंग यूनिट समय संकेत या टाइमिंग सिग्नल्स उत्पन्न करके अन्य इकाइयों को नियंत्रित करती है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मेमोरी डिवाइस को आमतौर पर अर्धचालकों से बनाया जाता है? कंप्यूटर में ऐसी कौन सी डिवाइस है जिसे आमतौर पर अर्धचालकों या सेमीकंडक्टर से बनाया जाता है? सही उत्तर है रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी को अर्धचालकों यानी सेमीकंडक्टर से बनाया जाता है, जैसे सिलिकॉन एक्सेट्रा। नेक्स्ट प्रश्न है, आमतौर पर आमतौर पर ऑपरेट के रूप में उपयोग किए जाने वाले नंबर और एनकोड अक्षर हैं। तो नंबर और एनकोडेड अक्षर होते हैं डेटा। नेक्स्ट प्रश्न, आमतौर पर भौतिक स्मृति के स्पष्ट आकार को बढ़ाने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? भौतिक स्मृति यानी फिजिकल मेमोरी को बढ़ाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो भौतिक स्मृति यानी फिजिकल कंप्यूटर में फिजिकल मेमोरी को बढ़ाने के लिए हम अक्सर वर्चुअल मेमोरी का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, इनपुट डिवाइस प्रोसेसर को सूचना कब भेज सकते हैं? इनपुट डिवाइस जो होती हैं प्रोसेसर को सूचना कब भेज सकते हैं? सही उत्तर है जब एक सिन स्टेटस फ्लैग सेट किया जाता है तब इनपुट डिवाइस प्रोसेसर को सूचना भेज सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, स्मृति ऑपरेशन स्मृति स्मृति ऑपरेशन के दो क्रमिक दीक्षा के बीच समय देरी कौन सी होती है?
प्रश्न नंबर चौदह, स्मृति ऑपरेशन के दो क्रमिक दीक्षा के बीच समय देरी कितनी होती है, कौन सी होती है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, मेमोरी चक्र का समय। अगला प्रश्न है, डिकोड किया गया निर्देश किसमें संग्रहित होता है? डिकोडेड किया गया निर्देश इंस्ट्रक्शन किसमें स्टोर होते हैं? सही उत्तर है आईआर रजिस्टर, यानी इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में डिकोड किए गए निर्देश संग्रहित होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, प्रोसेसर के आंतरिक घटक किससे जुड़े होते हैं? प्रोसेसर के कंप्यूटर में प्रोसेसर के आंतरिक घटक किसके द्वारा या किससे जुड़े होते हैं? सही उत्तर है option number A, processor interconnectivity circuitry से। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा रजिस्टर माध्यमिक भंडारण के साथ बातचीत कर सकता है? यानी कौन सा रजिस्टर माध्यमिक भंडारण के साथ बातचीत कर सकता है या संबंध बना सकता है? सही उत्तर है एम ए आर। नेक्स्ट प्रश्न, किसका उपयोग रजिस्टरों में डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है? सही उत्तर है option number A, D flip flop का। डी फ्लिप फ्लॉप का उपयोग रजिस्टरों में डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न, एक कार्यक्रम के निष्पादन के दौरान जो पहले शुरू हो जाता है वह है। सही उत्तर है पीसी। किसी कार्यक्रम या प्रोग्राम को पूरा होने के लिए सबसे पहले क्या शुरू होता है? तो सही उत्तर है पीसी, यानी पर्सनल कंप्यूटर। नेक्स्ट प्रश्न है, पीसी को बढ़ाने के या एएलयू संचालन करने के बीच चयन करने के लिए उपयोग किया जाता है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, मल्टीप्लेक्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोसेसर के कौन से रजिस्टर या एस मेमोरी बस से जुड़े होते हैं? सही उत्तर है M R, M A R, memory address register. Next प्रश्न, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, रजिस्टरों ए एल यू और उनके बीच के परस्पर संबंध को सामूहिक रूप से क्या कहा जाता है? तो सही उत्तर है रजिस्टरों ए एल यू और उनके बीच के पारस्परिक संबंधों को सामूहिक रूप से डेटा पथ कहते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न, आईएसपी का मतलब क्या है या आईएसपी का पूरा नाम क्या है? सही उत्तर है आईएसपी का पूरा नाम है अनुदेशक सेट प्रोसेसर या instruction set processor ISP. I for instruction, S for set, P for processor. Next प्रश्न, एकल संरचना, एकल बस संरचना का उपयोग करने का मुख्य गुण क्या है? एकल बस संरचना का उपयोग करने का मुख्य गुण क्या है? तो सही उत्तर है एकल बस संरचना उपयोग करने का मुख्य कारण या मुख्य गुण परिधीय उपकरणों को जोड़ने में लागत प्रभावी कनेक्टिविटी और आसानी है। नेक्स्ट प्रश्न है, आईएसए मानक बसों का उपयोग किसको जोड़ने के लिए किया जाता है? आईएसए मानक बसों का उपयोग किसको जोड़ने के लिए किया जाता है? सही उत्तर है हार्ड डिस्क और प्रोसेसर को जोड़ने के लिए आईएसए मानक बसों का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, विभिन्न प्रकार के उपकरणों में या विभिन्न प्रकार के उपकरणों के डेटा ट्रांसफ़र गति में अंतर को दूर करने के लिए उपयोग किया जाता है। सही उत्तर है बफर रजिस्टर को विभिन्न उपकरणों के डेटा ट्रांसफ़र गति में अंतर को दूर करने के लिए बफर रजिस्टर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बस में कई बस संगठन का मुख्य लाभ क्या होता है? एक बस में कई बस संगठन का मुख्य लाभ क्या होता है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, निष्पादन के लिए चक्रों की संख्या में कमी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोसेसर बस, प्रोसेसर बस की कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? प्रोसेसर बस की कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? तो सही उत्तर है option number A, PCI bus का उपयोग हम प्रोसेसर की, प्रोसेसर बस की कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न, कई बस संगठन में, कई बस संगठन में रजिस्टर को सामूहिक रूप से रखा जाता है और किसके रूप में संदर्भित किया जाता है? सही उत्तर है रजिस्टर फाइल के रूप में। नेक्स्ट प्रश्न है, आईबीएम ने कंप्यूटर की अपनी लाइन के लिए एक बस मानक विकसित किया फोर पीसी एट, जिसे कहा जाता है। सही उत्तर है आईएसए। आईबीएम ने कंप्यूटर की अपनी लाइन के लिए एक बस मानक विकसित किया फोर पीसी एट, जिसको आईएसए कहा जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न, वीडियो का लास्ट प्रश्न है, ए एन एस आई का मतलब क्या है? यानी ए एन एस आई का मतलब क्या है, फुल फॉर्म क्या है इसकी? ए एन एस आई की फुल फॉर्म है अमेरिकन अमेरिकी राष्ट्रीय मानक संस्थान, यानी American National Standard Institute, A N S I का फुल फॉर्म है। दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही अगर पहली बार आप हमारे वीडियोज़ को देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें जिससे आपको आगामी नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाए। साथ ही दोस्तों वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों को, जहां पर भी आपका सोशल अकाउंट है, जैसे व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर इत्यादि पर। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। बने रहिए हमारे चैनल पर हमारी आने वाली नई वीडियो तक।